विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण। तो यहाँ पे अब हम जो है विकासशील अर्थतंत्र क्या है, उसके लक्षण क्या है, उसके बारे में जानेंगे। विकसित अर्थतंत्र और विकासशील अर्थतंत्र प्रति व्यक्ति आय के आधार पर अलग किए जाते हैं। विश्व बैंक के 2004 के विश्व विकास लेख में 735 डॉलर से कम प्रति व्यक्ति आय वाले देशों को विकासशील अर्थतंत्र के रूप में पहचाना जाता है और विकासशील अर्थतंत्र के लक्षण जो है नियमानुसार तय किए जाते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया है कि विश्व बैंक जो है वह 2004 के लेख के अनुसार जो है 735 डॉलर से कम प्रति व्यक्ति आय वाला जो देश है उसे जो है विकासशील देश के रूप में जाना जाता है। और विकासशील देश के लक्षण क्या है वह हमें नीचे बताए गए अनुसार है। नीचे प्रति व्यक्ति आय की जो है पहला लक्षण यह होता है कि प्रत्येक देश में, विकासशील देश में रहने वाले जो है प्रति व्यक्ति की आय नीची होती है, यानी कम आय होती है। विकासशील देशों की राष्ट्रीय आय नीची होती है, जबकि जनसंख्या वृद्धि का दर अधिक होने से प्रति व्यक्ति आय भी नीची होती है। नीची प्रति व्यक्ति आय के कारण जीवन स्तर भी नीचा रहता है। तो यहाँ पे हमें बताया कि विकासशील देशों की जो है राष्ट्रीय आय नीची होती है और जनसंख्या जो है अधिक होती है, जिसके कारण प्रति व्यक्ति आय नीची होती है और प्रति व्यक्ति आय के कारण जो है जीवन स्तर भी नीचा होता है। उसके बाद हमें बताया कि जनसंख्या वृद्धि तो विकासशील देशों में जनसंख्या वृद्धि अधिक है। ऐसे देशों में जनसंख्या वृद्धि दर दो प्रतिशत अथवा उससे अधिक भी होती है। तो यहाँ पे हमें बताया कि विकासशील देश जो होते हैं वहाँ पे जनसंख्या अधिक होती है और ऐसे देशों की जो जनसंख्या वृद्धि दर है वह दो प्रतिशत या उससे अधिक होती है। उसके बाद है कृषि क्षेत्र पर अवलंबन, यानी कृषि क्षेत्र पर आधारित होना। विकासशील देशों में मुख्य जो है मुख्य कृषि आर्थिक प्रवृत्ति होती है और देश के 60 प्रतिशत से अधिक लोग जो है रोजगारी के लिए कृषि पर निर्भर होती है। देश की राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान लगभग 25 प्रतिशत होता है। तो यहाँ पे हमें बताया कि विकासशील जो देश है उन देशों में मुख्य रूप से लोग जो है खेती यानी कृषि पर आधारित होते हैं, वह उनकी आर्थिक प्रवृत्ति होती है और देश के साठ प्रतिशत साठ प्रतिशत या उससे ज़्यादा लोग जो है रोजगारी के लिए कृषि पर ही निर्भर होते हैं और देश के राष्ट्रीय आय में कृषि का जो योगदान है वह पच्चीस प्रतिशत होता है। आय वितरण की असमानता, तो अब हमें यहाँ पे जो है आगे आय जो वितरण है उसकी असमानता दर्शाई गई है। विकासशील देशों में आय तथा उत्पादन के साधनों का बंटवारा असमान होता है। यह असमानता ग्रामीण तथा शहरी दोनों क्षेत्रों में होता है। देश के शीर्ष 20 प्रतिशत धनिक लोग राष्ट्रीय आय का 40 प्रतिशत हिस्सा रखते हैं और निम्न स्तर 20 प्रतिशत गरीब लोग राष्ट्रीय आय का 10 प्रतिशत हिस्सा रखते हैं। इस प्रकार से विकासशील देशों में आय और संपत्ति का केंद्रीकरण धनिक लोगों में हुआ नजर आता है।
तो यहाँ पे हमें बताया कि आय वितरण की असमानता जो होती है, वह भी जो है एक विकासशील देश का मुख्य लक्षण माना जाता है। यह असमानता जो है शहरी तथा ग्रामीण क्षेत्र में हो सकती है, धनी तथा गरीब लोगों में हो सकती है। उसके बाद है बेरोजगारी। तो बेरोजगारी विकासशील देश का महत्वपूर्ण लक्षण माना जाता है। यहाँ पे बेरोजगारी अधिक मात्रा में देखने को मिलती है। इन देशों में बेरोजगारी का प्रमाण कुल श्रमिकों की संख्या के तीन प्रतिशत से अधिक होता है। इन देशों में बेरोजगारी भिन्न भिन्न स्वरूपों जैसे कि मौसमी बेरोजगारी, छुपी बेरोजगारी, औद्योगिक बेरोजगारी आदि पाई जाती है, जो लंबे समय की बेरोजगारी होती है। तो यहाँ पे हमें बताया कि विकासशील जो देश होता है वहाँ पे बेरोजगारी अधिक होती है। जो उनके कुल श्रमिकों की संख्या होती है उसके तीन प्रतिशत से अधिक लोग जो है बेरोजगार होते हैं और भिन्न भिन्न प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है जो कि लंबे समय की बेरोजगारी होती है। उसके बाद है गरीबी। तो गरीबी राष्ट्र, विकासशील राष्ट्र का लक्षण माना जाता है। जो लोग अपनी आवश्यकताएँ जो है प्राथमिक आवश्यकताएँ जैसे कि अनाज, कपड़ा, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य आदि पूरा नहीं कर सकते, उसे गरीब माना जाता है। विकासशील देशों में ऐसे लोगों की कुल संख्या जनसंख्या का लगभग तीसरा भाग होती है। तो यहाँ पे हमें बताया कि गरीबी जो है विकासशील राष्ट्र का लक्षण है, जो कि अपनी प्राथमिक आवश्यकताएँ जैसे कि जो है अनाज, कपड़ा, आवास, शिक्षा वगैरह जो है इन सभी को पूरा नहीं कर सकते, उसे गरीब माना जाता है। और विकासशील देशों में ऐसे लोगों की ही जो है संख्या कुल जनसंख्या का लगभग तीसरा भाग जितनी होती है। उसके बाद है द्विमुखी अर्थतंत्र। विकासशील देशों में अर्थतंत्र का स्वरूप द्विमुखी पाया जाता है। एक तरफ ग्रामीण क्षेत्रों में पिछड़ी कृषि पद्धति, पुरानी यंत्र सामग्री, रूढ़िचुस्त सामाजिक ढांचा, कम उत्पादन पाया जाता है। दूसरी तरफ जो है शहरी क्षेत्रों में आधुनिक उद्योग, नई उत्पादन पद्धति, आधुनिक यंत्र तथा वैभवी जीवन शैली पाई जाती है। तो यहाँ पे हमें बताया है कि विकासशील देशों में जो है अर्थतंत्र का स्वरूप द्विमुखी भी पाया जाता है। द्विमुखी यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो है लोग जो वहाँ पे रहते हैं पिछड़ी जाति के वगैरह, कृषि पद्धति जो है पिछड़ी होती है और पुरानी यंत्र सामग्री वगैरह जो है वह पाई जाती है वहाँ पे खेती वगैरह में, किसी भी उद्योगों में। और रूढ़िचुस्त सामाजिक जो ढांचा है वह वहाँ पे हमें देखने को मिलता है, जिसकी वजह से कम उत्पादन वगैरह होता है। दूसरी तरफ यदि हम शहर में देखें तो वहाँ पे जो है आधुनिक उद्योग वगैरह होते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी, मशीनों वगैरह का जो है उपयोग किया जाता है और वैभवी जीवन शैली देखने को मिलती है। उसके बाद बताया है मूलभूत अपर्याप्त सेवाएँ। विकास के लिए अनिवार्य मूलभूत सेवाएँ जैसे कि शिक्षा, परिवहन, संचार, बिजली, स्वास्थ्य, बैंकिंग आदि का ऐसे अर्थतंत्र में कम विकास होता है जो देश के विकास के लिए अवरोधक बनता है। तो यहाँ पे हमें बताया कि मूलभूत जो है अपर्याप्त सेवाएँ प्राप्त होती है। विकास के लिए जो है मूलभूत रूप से अनिवार्य सेवा जैसे कि शिक्षा, परिवहन, संचार, बिजली, स्वास्थ्य, बैंकिंग आदि का जो है अर्थतंत्र में कम विकास होता है, जो कि देश के विकास के लिए अवरोधक माना जाता है। उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का स्वरूप। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का स्वरूप क्या है? विकासशील देशों में विदेशी व्यापार का स्वरूप और ढांचा अलग अलग पाया जाता है। यह, ये देश मुख्यतः कृषि उत्पादनों और बगीचों की उपज तथा कच्ची धातुओं का निर्यात करते हैं। इस प्रकार के निर्यात की मांग कम होती है और भाव भी नीचा होता है, जिससे निर्यात से कम आय होती है, जबकि आयात औद्योगिक उपज और यंत्र सामग्री का होता है। इन वस्तुओं का भाव अधिक होने से आयात के पीछे खर्च अधिक होता है। इस प्रकार विकासशील देश के लिए विदेशी व्यापार की शर्तें प्रतिकूल होने से देश पर विदेशी कर्ज बढ़ता है। इस प्रकार विकासशील देशों में मुख्यतः ऊपर दिए गए लक्षण पाए जाते हैं। भारत विकासशील राष्ट्र होने के, होने से ऊपर के लक्षण कम या अधिक मात्रा में भारत पर लागू पड़ते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का स्वरूप, यानी कि जो है विकासशील देशों में विदेशी व्यापार का स्वरूप और ढांचा जो है अलग अलग पाया जाता है। यह देश जो है मुख्यतः कृषि पर और बगीचों की उपज पर आधारित होते हैं, कच्ची धातु वगैरह पर। तो इन वस्तुओं का निर्यात करते हैं और इन वस्तुओं की जो मांग है विदेशों में कम होती है और होती है तो उसका भाव जो है कम होता है। जबकि यह देश जो है, यह जो है उद्योग वगैरह की चीज़ वस्तुएँ वगैरह जो है इनका अधिक मात्रा में जो है आयात करते हैं, जिसकी वजह से जो है यहाँ पे आयात के पीछे खर्च अधिक होता है और यह विकासशील देशों के लिए जो है व्यापार की जो है विदेशी व्यापार की शर्तों के प्रतिकूल होने की वजह से विदेशी का जो कर्ज है वह इस दे, ऐसे देशों पर बढ़ता है। उसके बाद आगे हमें यहाँ पे जो है आर्थिक और अनार्थिक प्रवृत्तियाँ बताई गई है। भारतीय अर्थतंत्र का परिचय प्राप्त करने से पहले हम आर्थिक और अनार्थिक प्रवृत्ति का अध्ययन करेंगे। तो आर्थिक प्रवृत्ति क्या है? आय प्राप्त करने या खर्च करने के उद्देश्य से की जाने वाली प्रवृत्ति को आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। उदाहरण स्वरूप किसान, कारीगर, व्यापारी, शिक्षक आदि की प्रवृत्ति आर्थिक प्रवृत्ति कहलाती है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि आय प्राप्त करने या उसको खर्च करने के उद्देश्य से जो प्रवृत्ति की जाती है कि जिसकी वजह से हमें आय प्राप्त हो और उसे हम खर्च कर सके, तो उसे जो है हम आर्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। जैसे कि जो किसान है वह आय प्राप्त करने के लिए जो है खेती वगैरह करता है और इस तरह से कारीगर, व्यापारी, शिक्षक आदि जो है वे इस प्रवृत्ति के आर्थिक प्रवृत्ति कहलाई जाती है।
उसके बाद है अनार्थिक प्रवृत्ति। तो जिस प्रवृत्ति का उद्देश्य आय प्राप्त करना या खर्च करना न हो, उसे जो है हम अनार्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। उदाहरण स्वरूप जो है माता अपने बालकों की देखभाल करे, व्यक्ति समाज सेवा का कार्य करे आदि अनार्थिक प्रवृत्ति है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि जिस प्रवृत्ति का उद्देश्य जो है आय प्राप्त करना या फिर उसे खर्च करना न हो, उस प्रवृत्ति को हम अनार्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। जैसे कि जो है माता अपने बच्चों की देखभाल वगैरह करती है, कोई भी व्यक्ति समाज सेवा का कोई अच्छा कार्य करता है तो जो है उसे हम अनार्थिक प्रवृत्ति कहते हैं। उसके बाद बताया है कि भारतीय अर्थतंत्र का ढांचा। तो अब हम अर्थतंत्र का जो ढांचा है उसके विषय में जानेंगे। अर्थतंत्र में होने वाले विविध असंख्य आर्थिक प्रवृत्तियों या विविध व्यवसायों को तीन मुख्य विभागों में बांटा जाता है, प्राथमिक क्षेत्र, माध्यमिक क्षेत्र और सेवा क्षेत्र। आर्थिक प्रवृत्ति को इस वर्गीकरण को व्यावसायिक ढांचे के रूप में पहचाना जाता है। इन तीन विभागों और उसमें समावेश होते प्रवृत्तियों की चर्चा निम्नानुसार करेंगे। तो यहाँ पे हमें बताया कि भारतीय अर्थतंत्र को जो है तीन भागों में बांटा गया है। पहला है प्राथमिक क्षेत्र, दूसरा है माध्यमिक क्षेत्र और तीसरा है सेवा क्षेत्र। तो सबसे पहले प्राथमिक क्षेत्र के बारे में जानेंगे। प्राथमिक क्षेत्र अर्थतंत्र के इस विभाग में कृषि तथा कृषि के साथ संलग्न प्रवृत्तियों जैसे कि पशुपालन, पशु संवर्धन, मत्स्य उद्योग, मुर्गी बतख पालन, जंगल, कच्ची धातुओं की खुदाई आदि प्रवृत्तियों का प्राथमिक विभाग का समावेश होता है। तो यहाँ पे हमें बताया है कि अर्थतंत्र के विभाग में जो है कृषि तथा कृषि के साथ जो जुड़ी हुई प्रवृत्ति जैसे कि पशुपालन, पशु संवर्धन, मत्स्य पालन, मुर्गी बतख पालन, उसके बाद में जो है जंगल, कच्ची धातुओं की खुदाई करना आदि ये सारी जो प्रवृत्तियाँ है इन सब का समावेश जो है प्राथमिक क्षेत्र में होता है। उसके बाद है माध्यमिक क्षेत्र। तो माध्यमिक क्षेत्र इस विभाग में छोटे और बड़े आधारभूत उद्योगों, निर्माण कार्य आदि प्रवृत्तियों का समावेश होता है। यह विभाग उद्योग के रूप में जाना जाता है, जिसमें जो है पिन से लेकर बड़े बड़े यंत्रों तक के उत्पादन का समावेश होता है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि इस विभाग में जो छोटे और बड़े आधारभूत उद्योगों के जो है निर्माण कार्य आदि प्रवृत्तियों का जो है समावेश किया जाता है और यह विभाग उद्योग के रूप में भी जाना जाता है, जिसमें जो है पिन से लेकर बड़े बड़े यंत्रों तक के उत्पादन का समावेश होता है। उसके बाद आगे हमें बताया गया है सेवा क्षेत्र। तो इस विभाग में अनेक अनेक विध सेवाओं का समावेश होता है। ऐसी सेवाओं में व्यापार, संचार, वायु तथा समुद्री मार्गों, शिक्षण, स्वास्थ्य, बैंकिंग तथा बीमा कंपनियों, परिवहन और मनोरंजन आदि के कार्यों का समावेश इस क्षेत्र में होता है।
सामान्य रूप से विकासशील देशों में प्राथमिक क्षेत्र का प्रभुत्व होता है। रोजगारी तथा राष्ट्रीय आय में प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा सबसे अधिक होता है, परंतु जैसे जैसे आर्थिक विकास होता है वैसे वैसे प्राथमिक क्षेत्र का महत्व माध्यमिक और सेवा क्षेत्र की सापेक्षता में घटता जाता है और उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र की व्यापकता बढ़ती जाती है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि सेवा क्षेत्र जो है इसमें अनेक सेवाओं का समावेश होता है, जिसमें कि जो है व्यापार, संचार, वायु तथा समुद्री मार्गों के बारे में जानकारी वगैरह, शिक्षण, स्वास्थ्य, बैंकिंग तथा बीमा कंपनी, परिवहन आदि का समावेश होता है। और सामान्य रूप से जो है विकासशील देशों में प्राथमिक क्षेत्र का अधिक प्रभुत्व हमें देखने को मिलता है और रोजगारी तथा राष्ट्रीय आय में जो है प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा सबसे अधिक होता है। परंतु जैसे जैसे देश का विकास होता है वैसे यह प्राथमिक क्षेत्र का जो प्रभुत्व है वह हमें कम देखने को मिलता है, उसका महत्व कम देखने को मिलता है। माध्यमिक और सेवा क्षेत्र में जो है उसका हमें अधिक महत्व देखने को मिलता है और उद्योग क्षेत्र में सेवा की जो है व्यापकता बढ़ती जाती है।